बड़ी स्पेलिंग कैसे लर्न करूँ, मुझे स्पेलिंग डिफिकल्ट लगती है, मॉम प्लीज हेल्प। क्या आपका बच्चा भी इसी तरह इरिटेट होता है या लॉन्ग स्पेलिंग से डरता है, रीडिंग करते हुए अटकता है? तो आज आपकी इन्हीं सारी परेशानियों को हम सॉल्व करेंगे। वीडियो को एंड तक जरूर देखें और वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Welcome back to Star Learners. Today we are going to discuss syllable division rules, जो कि बहुत जरूरी है रीडिंग और स्पेलिंग के लिए। अगर आपके बच्चे को, अ, स्पेलिंग, जो बड़ी स्पेलिंग होती है वो लर्न करने में डिफिकल्टी है, तो ये वीडियो आपको बहुत हेल्प करेगा। चलिए देखते हैं क्या है syllable rules. There is one vowel sound per syllable, यानी जब आप एक बड़ी स्पेलिंग को ब्रेक करते हैं तो आपको ये ध्यान रखना है कि उस syllable में यानी उस टुकड़े में एक वॉवेल जरूर होना चाहिए, ठीक है। जैसे स्प्लिट आफ्टर सी के और एक्स, आपको अगर बड़ी स्पेलिंग लर्न कराएँ तो आपको ये ध्यान रखना है कि आप एक्स के बाद ही स्पेलिंग को ब्रेक करेंगे। जैसे कि यहाँ से एक्स के बाद यहाँ से आप ब्रेक करेंगे, F O X then E S, foxes, okay. Tickle में सी के के बाद आप यहाँ पे स्पेलिंग को डिवाइड करेंगे, T I C K L E tickle, B U C K यहाँ से डिवाइड और बकल, ठीक है। इसी तरीके से आप स्पेलिंग्स को डिवाइड करके बच्चे को पढ़ने के लिए सिखाएँगे। फिक्स it यहाँ से डिवाइड होगी, सकल यहाँ से डिवाइड होगी। तो this is the syllable division rule के स्प्लिट आफ्टर सी के और एक्स। सेकेंड जो है वो split between compound words. Compound words वो होते हैं जैसे हानी कोम, दोनों भी अलग अलग वर्ड्स हैं लेकिन यहाँ पे कंपाउंड है। दो वर्ड्स जो कंपाउंड होते हैं और एक वर्ड बनाते हैं उनको कहते हैं compound words. Honey comb, ice cream, तो इनको हम यहाँ से ब्रेक करके बच्चे को स्पेलिंग स्मॉल करके सिखाएँगे। तो इस तरीके से बच्चे को स्पेलिंग लर्न करना इजी हो। जैसे बास्केटबॉल में basket then ball, split between compound words. Third is split double letters. अगर डबल लेटर्स हैं स्पेलिंग में तो हम डबल लेटर्स को बीच से डिवाइड करेंगे, जैसे S U M M E R, fossil, F O S S I L. हर एक syllable में एक वॉवेल होना जरूरी है। Balloon, B A L L double O N, balloon. यहाँ पे ध्यान रखिए ये डबल ओ जो है वो वॉवेल टीम है, इन ये डिवाइड नहीं होंगे। Carrot, C A R R O T, parrot, P A R R O T. Next है prefixes and suffixes are syllable. Prefix और सफिक्स जो है वो syllable होते हैं। जैसे अनहैप्पी, अन इसमें प्रीफिक्स है, इम्पॉसिबल प्रीफिक्स है, तो यहाँ से ये अलग है। इसके बाद अगर आपको यहाँ पे डिवाइड पॉसिबल, देखिए यहाँ पे भी डबल लेटर है, तो यहाँ से फिर एक ये इम्पॉसिबल, यहाँ पे one two three four syllable है ये। तो इस तरीके से ब्रेक करके आप पढ़ने सिखाएंगे। ये मैंने हमारे पहले वीडियो में बता चुकी हूँ कि what are the six typesofsyllable, तो उसमें मैंने एल ई भी बताया हुआ है, इम्पॉसिबल, ठीक है। इस तरीके से स्पेलिंग ब्रेक करेंगे। वॉवेल कॉन्सोनेंट कॉन्सोनेंट वॉवेल, जब दो कॉन्सोनेंट मिडल में है तो बीच में से हम ब्रेक करेंगे, ठीक है। जैसे डॉक्टर, डॉक्टर तो दो syllable हो जाएंगे, पार्कर दो syllable हो जाएंगे, पेंसिल। हर syllable में आपको याद रखना है कि एक वॉवेल होना जरूरी है। अगर वॉवेल कॉन्सोनेंट कॉन्सोनेंट वॉवेल है तो दोनों जो कॉन्सोनेंट है उनके बीच में हम ब्रेक करेंगे। यहाँ पे देखिए मैंने पहले बताया था दोनों कॉन्सोनेंट सेम थे, सेम लेटर्स के बीच में, यहाँ पे दो कॉन्सोनेंट है जो कि पेयर भी नहीं है, तो फिर यहाँ पर हम अलग करेंगे, जैसे बार पर, तो यहाँ पे हम। नेक्स्ट we have V C C C V यानी पैंथर रूल, यानी तीन कॉन्सोनेंट जब बीच में है तो हम फर्स्ट कॉन्सोनेंट के बाद syllable को ब्रेक करेंगे, फर्स्ट कॉन्सोनेंट के बाद syllable को ब्रेक करेंगे, फर्स्ट कॉन्सोनेंट के बाद, ठीक है। तो इस तरीके से ये था हमारा एक panther rule, V C C C V, V C C C V, first consonant के बाद स्पेलिंग को ब्रेक कर देंगे। ध्यान रखना है आपको स्पेलिंग जो लेटर्स है वो पढ़कर फिर ही ये रूल्स अप्लाई करने हैं। This is the panther rule. Next we have lion rule, यानी दो वॉवेल है तो उधर हम ब्रेक करेंगे, लेकिन आपको बात ध्यान में ये रखनी है कि ये दोनों वॉवेल वॉवेल टीम के नहीं होने चाहिए, वॉवेल टीम नहीं होनी चाहिए। वॉवेल टीम है अगर तो वहां पर हम ब्रेक, ब्रेक नहीं कर सकते। वॉवेल टीम्स क्या है मैं आगे बताती हूँ आपको। वॉवेल्स के बीच में से लायन, राइट, जायंट, तो this is the lion rule. Then we have tiger rule, यानी वॉवेल के बाद हम ब्रेक करेंगे, वॉवेल कॉन्सोनेंट फिर वॉवेल है तो हम ब्रेक करेंगे। जैसे यहाँ पे टाइगर, म्यूजिक, पेपर, बेबी। यहाँ पे देखिए ये जो वॉवेल है उसका लॉन्ग साउंड है, यानी उसका हम नाम लेंगे, जैसे टाई आई बोलेंगे हम, म्यू यू पे ए बे ए, यहाँ पर हम वॉवेल का लॉन्ग साउंड बनाएंगे। देखिए इस तरीके से प्रोनाउंसिएशन भी बच्चे को आ जाएगा। अगर आप syllable का यूज करते हैं तो वहां पर फिर वो पूछेगा नहीं आपको कि ये टी आई टाई और फिर टी आई टी क्यों होता है। जैसे टी का जो शॉर्ट साउंड है वो क्यों नहीं आ रहा है, क्योंकि जब syllable ब्रेक होगा वॉवेल के, वॉवेल के बाद तो वो जो वॉवेल है वो अपना लॉन्ग साउंड बनाएगा। Then we have camel rule, यानी वॉवेल कॉन्सोनेंट के बाद हम ब्रेक करेंगे फिर वॉवेल अगर होगा तो, जैसे यहाँ पे कैमल, लेमन, विजिट, केबिन, ठीक है, इस तरीके से this is the camel rule. ये, अ, एनिमल्स के नाम अगर अब आप बता देंगे तो बच्चे को रिमेम्बर करना बहुत इजी हो जाएगा। कुछ पॉइंट्स हम ध्यान में रखेंगे, पॉइंट्स टू रिमेम्बर, जैसे अगर डाइग्राफ है या ब्लेंड्स है तो they will stay together. Digraph जैसे T H, W H, S H, P H, W R, K N, और ब्लेंड जो है C L, B L, S L, तो वो स्टे टुगेदर यानी साथ में रहेंगे, इनके बीच से हम स्प्लिट नहीं करेंगे syllable को। Then we have vowel team A E O A O E E E U E O O, तो इनको हम, अ, ब्रेक नहीं करेंगे। जैसे पीकॉक है तो ये साथ में ही रहेंगे दोनों वॉवेल। टो, ये दोनों वॉवेल साथ में रहेंगे। ग्रीन, ये वॉवेल्स को हम ब्रेक नहीं करेंगे। बोट, टिंग, तो ये vowel, this is the vowel team, यहाँ पे हम, अ, वॉवेल्स को ब्रेक नहीं करेंगे। टिप, टो, ये एक ही वॉवेल पढ़ा जाएगा। तो this were, uh, these were some, uh, rules of syllable division. I hope आपको ये समझ में आए होंगे और आपके बच्चे के, uh, रीडिंग में और स्पेलिंग में ये आपको बहुत हेल्पफुल होंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो please like, share and subscribe. Thank you.